Y F S tech gang को ज्वाइन कीजिए, क्योंकि जो कंटेंट आपको हमारे चैनल पर देखने को मिलेगा वो आपको किसी और चैनल पर देखने को नहीं मिलता है। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या कर रहे हो यार, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करो, बेल आइकन को ऑल पर प्रेस करो और welcome to Y F S family.
Hello guys, कैसे हो यार आप सब। आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ यहाँ पर MIUI12 20.8.6 version की। यहाँ पर हमने फ्लैश किया हुआ है अपने Mi A3 के अंदर Xiaomi dot E U ROM 20.8.6 bitnet ROM यहाँ पर हम यूज़ कर रहे हैं गाइस। इसका आज हम रिव्यू करने वाले हैं, कैसा इसका परफॉर्मेंस है और क्या यार इसके अंदर आपको बैटरी बैकअप अभी भी अच्छा देखने को मिलता है या नहीं, सभी कुछ बात करेंगे इसकी डिटेल्स में। यहाँ पर आपको क्या-क्या बग्स इसके अंदर देखने को मिलेंगे पूरा डिटेल में आपको बताने वाला हूँ और मेरे ट्रू ओपिनियंस इस MIUI12 20.8.6 version के लिए मैं आपको बताने वाला हूँ। तो गाइज इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लेट्स इंट्रोड्यूस माई सेल्फ. मेरा नाम है अमन धीमान, आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel your familiar support. तो गाइज किस बात की देरी, चलिए बिना किसी टाइम वेस्ट के लेट्स बिगिन। दोस्तों अगर आप अपने Xiaomi device के अंदर ये क्लॉक फॉर्मेट को यहाँ पर यूज़ करना चाहते हो तो इसके लिए मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है। आई कार्ड सेक्शन में आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। आप इसे किसी भी वर्जन पर यूज़ कर सकते हो। आप MIUI10 use कर रहे हो, 12 यूज़ कर रहे हो या फिर 11 यूज़ कर रहे हो, आप किसी भी Xiaomi device के अंदर इस क्लॉक फॉर्मेट को यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। तो गाइज वीडियो आपको मिलेगा आई कार्ड सेक्शन में, जरूर से उस वीडियो को वॉच कर लीजिएगा। गाइज यहाँ पर मैं आपसे बात करने वाला हूँ इसके बग्स की। तो गाइज यहाँ पर जो मुझे सबसे पहला बग इसका देखने में मिलता है वो है यार इसका बैटरी बैकअप। आप देख सकते हैं यहाँ पर माई डिवाइस में मैं आपको ले जाकर दिखा देता हूँ। यहाँ पर ऑल स्पेक्स में अगर मैं आपको लेके जाऊँ तो यहाँ पर आपको कर्नल वर्जन जो देखने को मिलता है वो आपको यहाँ पर फिनिक्स क्यू कर्नल देखने को मिलता है, लेकिन मुझे इमीडिएटली यहाँ पर पर्फ प्लस कर्नल को यहाँ पर इंस्टॉल करना पड़ा। वो सिर्फ इसलिए क्योंकि इसका जो बैटरी बैकअप है वो बहुत ही गंदा आ रहा था यार। तो गाइस जब मैंने इसको इंस्टॉल किया उसके बाद ये जो मेरा 20% था शुरू का, वो मुश्किल से मुश्किल ये शुरू के 20 मिनट या आधे घंटे में ये मेरा 20% जो है बैटरी ड्रेन कर चुका था। मुझे लगा 2 या 3 घंटे में मेरा पूरा फ़ोन जो है डिस्चार्ज हो जाएगा। इससे पहले मैंने यहाँ पर पर्फ प्लस को इंस्टॉल किया। उसके बाद गाइज मुझे इसके अंदर थोड़ा सा बैटरी बैकअप अच्छा देखने को मिला, क्योंकि पर्फ प्लस कर्नल जो है वो काफ़ी हद तक बैटरी ड्रेन को यहाँ पर फिक्स करता है और ऐप मैनेजमेंट को भी यहाँ पर अच्छे से वर्क करता है आपके डिवाइस के अंदर। गाइज यहाँ पर आपको दूसरा जो यहाँ पर सबसे बड़ा मुझे लगता है यहाँ पर बग देखने को जो मिलता है, आप यहाँ पर गूगल पे और पेटीएम को यूज़ नहीं कर पा रहे हैं इस वर्जन के अंदर। यहाँ पर अगर मैं अपना एक्टिवेट करूँ अकाउंट तो यहाँ पर मैं अपना एक्टिवेट नहीं कर पा रहा हूँ अकाउंट। यहाँ पर मेरे सामने insert SIM card to register ये यहाँ पर यार प्रॉब्लम मेरे सामने आ रही है, पता नहीं क्यों यार। पिछले जितने भी वर्जन आपको MIUI12 Xiaomi dot E U के देखने को मिले हैं उन सभी में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आई है बैंकिंग ऐप्स के अंदर, लेकिन यहाँ पर मुझे गूगल पे मेरा रजिस्टर नहीं हो पा रहा है और सेम आपको यहाँ पर देखने को मिलता है पेटीएम के अंदर। तो मेरे हिसाब से तो आप यहाँ पर बैंकिंग ऐप्स यूज़ ही नहीं कर सकते, कोई भी ऐप में आपको यही बग देखने को मिलेगा। उसके बाद गाइज आते हैं यहाँ पर कैमरा डिपार्टमेंट पर। यहाँ पर आपको जो कैमरा है उसमें चेंजेस किए गए हैं, अपडेट किया गया है कैमरे को। लेकिन गाइज यहाँ पर अब आप जब भी यहाँ पर किसी भी ऑब्जेक्ट की फ़ोटो यहाँ पर क्लिक करोगे पोर्ट्रेट मोड में, यहाँ पर क्लिक हो गई है फ़ोटो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जब मैं इस पर क्लिक करूँगा ये फ़ोटो ओपन नहीं करेगा, यहाँ पर आपका कैमरा लैग कर जाएगा और यहाँ पर जो है पोर्ट्रेट आपको दिखाएगा कि हाँ ये पोर्ट्रेट यहाँ पर कैप्चर कर रहा है, लेकिन आपका यहाँ पर ऑब्जेक्ट जो है क्लिक हो जाएगा लेकिन ओपन नहीं करेगा। गैलरी में ये सेव ही नहीं हो रहा है फ़ोटो, मतलब प्रोसेसिंग में आपका काम नहीं कर रहा है यहाँ पर MIUI12 का लेटेस्ट कैमरा जो आपको MIUI12 20.8.6 के अंदर देखने को मिलता है। नॉर्मल मोड में अगर आप फोटो क्लिक करेंगे वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, लेकिन अगर आप यहाँ पर पोर्ट्रेट मोड में क्लिक करते हैं फोटो को तो यहाँ पर आपका कैप्चर करेगा फोटो, लेकिन आप ओपन नहीं कर पाएंगे, गैलरी में आपको नहीं लेके जाएगा ये कैमरा एप्लीकेशन। तो गाइज जो भी यहाँ पर Mi A3 user हैं जिन्होंने भी अपने MIUI12 को यहाँ पर अपडेट किया है 20.8.6 के अंदर, तो उनको यार अपडेट की ज़रूरत है। तो गाइज मेरे हिसाब से तो यार यहाँ पर कोई ना कोई अपडेट आना चाहिए जल्द ही इस 20.8.6 का, कोई जो इसका बग फिक्स हो जाए, जितने भी बग्स आपको इसके अंदर देखने को मिल रहे हैं। गाइज यहाँ पर परफॉर्मेंस की बात करूँ तो यार परफॉर्मेंस ठीक है, यहाँ पर आपको आ, कोई लैग ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा। हालांकि यहाँ पर जब आप कई बार रिसेंट ऐप को स्विच करते हैं नहीं हो पाएगा। गाइज जब आप यहाँ पर फ्लोटिंग विंडो को यहाँ पर ले जाकर छोड़ देंगे, गाइज जब आप यहाँ पर फ्लोटिंग विंडो को यूज़ करेंगे उसके टाइम पे अगर आप होम स्क्रीन पर जाएंगे तो बहुत कम टाइम पर आपका जो है यहाँ पर आप होम स्क्रीन पर नहीं आ पाते हैं। कई बार ये प्रॉब्लम होती है, मुझे नहीं पता यार क्यों हो रही है ये प्रॉब्लम। यहाँ पर आप नहीं जा सकते हैं, रिसेंट ऐप में स्विच नहीं कर पाते हैं, कई बार ये इशू मेरे को यहाँ पर देखने को मिला है। उसके बाद गाइज यहाँ पर आपको सबसे बड़े इश्यूज जो मुझे लगते हैं, जब भी आप किसी फाइल ट्रांसफ़र वाली एप्लीकेशन को यूज़ करते हैं उसके बाद आपका यहाँ पर ब्लूटूथ और वाईफाई कभी भी बंद नहीं होता है, मतलब यहाँ पर ऑन ही रहेगा, आपको मैनुअली ऑफ करना पड़ता है इसको, तब ये यहाँ पर आपका ऑफ होता है। उसके बाद गाइज यहाँ पर आपको एक फीचर मेरे को यहाँ पर देखने को नहीं मिलता, यहाँ पर आप हॉटस्पॉट और वाईफाई को एक साथ में यूज़ नहीं कर सकते हैं। पता नहीं यार क्यों बिटनेट डेवलपर यहाँ पर वाईफाई और हॉटस्पॉट को एक साथ इनेबल करके क्यों नहीं दे पा रहे हैं, पता नहीं यार। मेरे को तो ये फीचर बहुत ज़्यादा पसंद है MIUI के अंदर, लेकिन यार ये यहाँ पर हम यूज़ नहीं कर पा रहे हैं अपने Mi A3 के अंदर।
तो गाइज वाईफाई डायरेक्ट हम यहाँ पर यूज़ नहीं कर पा रहे हैं। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ सर्चिंग दिखाता रहेगा, सर्च दिखाता रहेगा, लेकिन आपको यहाँ पर कोई भी अवेलेबल डिवाइस यहाँ पर शो नहीं करेगा। उसकी वजह से यहाँ पर एक्सपीरियंस ख़राब हो रहा है। और वाईफाई डायरेक्ट यार बहुत अच्छा फीचर है, आप सीमलेसली किसी भी बड़े से बड़े फाइल को यहाँ पर ट्रांसफ़र कर सकते हो। आप दूसरे वाईफाई डायरेक्ट डिवाइस से डायरेक्ट यहाँ पर किसी भी फाइल को यहाँ पर ट्रांसफ़र कर सकते हो। काफ़ी अच्छे स्पीड में आपका यहाँ पर फाइल ट्रांसफ़र हो जाता है, लेकिन यार यहाँ पर आप यूज़ नहीं कर सकते उसको अभी, तो इसके अंदर आपको बग देखने को मिलता है। उसके बाद गाइज़ यहाँ पर मुझे सबसे ज़्यादा जो दिक्कत फेस हो रही है वो यहाँ पर डेटा कनेक्शन में हो रही है। गाइज़ कभी-कभी यहाँ पर नेटवर्क्स में प्रॉब्लम देखने में मिली है मुझे। जब मैंने इसको फ्लैश किया है उसके बाद से मुझे ये प्रॉब्लम देखने में मिली है। यहाँ पर मेरा जो फोर जी कनेक्शन है उसके बाद भी यहाँ पर मुझे ट्वेंटी के बी पर सेकेंड का स्पीड देखने को मिला है। मुझे अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करना पड़ता है तब जाकर मेरा ये चीज़ फिक्स होती है। उसके बाद गाइज़ यहाँ पर मैंने इसका एंतुतु जो स्कोर है वो भी मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। एंतुतु आपका यहाँ पर कितना देखने को मिलता है। तो गाइज़ एक लाख छियासठ हज़ार तीन सौ तेरह यहाँ पर आपको एंतुतु स्कोर देखने को मिलेगा। नेक्स्ट अगर आप यहाँ पर जाएंगे तो कोर्स का आप यहाँ पर देख सकते हो स्कोर क्या दिख रहा है आपको मल्टी कोर्स में। यहाँ पर जीपीयू सीपीयू का आप यहाँ पर देख सकते हैं क्या स्कोर देखने को मिल रहा है। उसके नीचे गाइज यहाँ पर आपको L P D D R four X RAM का जो U F S two point zero का जो यहाँ पर स्पीड है वो यहाँ पर आपको दिखा देगा क्या इसका परफॉर्मेंस चल रहा है अभी आपके करंट डिवाइस पर। आप यहाँ पर एंतुतु स्कोर को अपने भी डिवाइस पर कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मेरा जो स्कोर मुझे देखने में मिला है। और गाइज़ यहाँ पर ये पंद्रह मिनट का एक स्ट्रेस टेस्ट मैंने यहाँ पर किया था, उसके बाद आपको कुछ इस तरह के ग्राफ्स यहाँ पर देखने को मिले हैं। जीपीयू के, सीपीयू के कुछ इस तरह के यहाँ पर मल्टी कोर्स का आपको यहाँ पर ग्राफ इस तरह का यहाँ पर देखने को मिला है। तो इसको थोड़ा आप यहाँ पर जूम करके देखेंगे तो आपका यहाँ पर ग्राफ कुछ इस तरह का दिखाई देगा आपको। तो मेरे हिसाब से यहाँ पर आपका सही ही है। टू वन डबल ज़ीरो से शुरू हुआ था और एंड में यहाँ पर थोड़ा सा डाउन गया, फिर उसके बाद टू वन डबल ज़ीरो पे चला गया वापस से। यहाँ पर अगर मैं बैटरी लेवल की बात करूँ तो इस टेस्ट के दौरान पंद्रह मिनट का ये टेस्ट था, यहाँ पर मेरा जो है थर्टी परसेंट था और ये टेस्ट ख़त्म होने तक मेरा ट्वेंटी थ्री परसेंट रह गया था फ़ोन। हीटिंग भी हुई और जो हीट लेवल था वो भी अंडर रहा, फोर्टी, फोर्टी डिग्री टेम्परेचर के अंदर ही रहा, तो ज़्यादा कोई हीटिंग इश्यूज़ मेरे को यहाँ पर देखने को नहीं मिले। लेकिन गाइज जब अब मैंने इस रोम को फ्लैश किया उसके बाद जब मैं कैमरा में गया तो यहाँ पर मुझे एक वार्निंग शो हो रहा था कि your device is over heating, camera will be stop in five seconds. तो गाइज यहाँ पर मुझे वार्निंग शो हो रही थी। जब मैंने यहाँ पर पर्फ प्लस और यहाँ पर एओडी बैटरी ड्रेन को यहाँ पर फ्लैश किया उसके बाद मेरा वो हीटिंग इशू ख़त्म हुआ। यानी कि अगर आप यहाँ पर एओडी को ऑन करते हैं, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को यहाँ पर आपने इनेबल कर दिया, उसके बाद आपका जो डिवाइस है वो हीट करने लग जाता है। कई बार मुझे यहाँ पर हीटिंग इश्यूज देखने को मिले हैं।
जिसके लिए मेरे को यहाँ पर पर्फ प्लस कर्नल को इंस्टॉल करना पड़ा और साथ में मैंने यहाँ पर इंस्टॉल किया है एओडी बैटरी ड्रेन को। तो गाइज़ कैसे आपको इन दोनों को फ्लैश करना है उसका वीडियो आपको मिलेगा आई कार्ड सेक्शन में। अगर आपने इस 20.8.6 वर्जन को यहाँ पर इंस्टॉल कर लिया है तो आपको ज़रूरत पड़ेगा एओडी बैटरी ड्रेन को यहाँ पर इंस्टॉल करने का। तो गाइज़ ज़रूर से वो वीडियो वॉच कर लीजिएगा। अगर आपने अभी तक इसको फ्लैश नहीं किया है तो गाइज़ मत कीजिएगा, मेरा तो आपसे यही कहना है आप इसको अभी फ्लैश मत कीजिए, इसके अनदर अपडेट का वेट कीजिए, उसमें आपको कैसा परफॉर्मेंस देखने को मिलता है तो मैं आपको यहाँ पर बता दूंगा। आप अभी देख सकते हैं मेरा जो यहाँ पर बैटरी परसेंटेज है कुछ इस तरह से यहाँ पर मेरा ग्राफ आपको देखने को मिलेगा, जो मुझे लगता है काफ़ी सही है इस परफॉर्मेंस के हिसाब से। यहाँ पर जो मेरा बैटरी लेवल है काफ़ी सही चल रहा है अभी तक। यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा बैटरी लगा है मेरे को, लेकिन ये भी सही है। मेरा जो यूजेज है काफ़ी करता हूँ मैं, इसका जो बैटरी परफॉर्मेंस है सही देखने को मिल रहा है अभी एओडी और पर्फ प्लस कर्नल को इंस्टॉल करने के बाद। तो गाइज़ यही था यार कुछ इसका परफॉर्मेंस। अगर आपको यहाँ पर वीडियो पसंद आया हो यार, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने सभी सोशल मीडिया हैंडल्स पर, facebook, twitter, instagram, WhatsApp, जहाँ पर भी आपके अकाउंट्स है यार, सभी जगह हमारे इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। तो गाइज़ मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम। You guys have a great day.